Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम 36 साइज़ का princess cut belt blouse बनाएंगे और इसे हम यहाँ पर 36 साइज़ का बनाने वाले हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों हमने अस्सी अस्सी सेंटीमीटर लिए हैं और इसकी जो कटिंग है वो पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो बंद वाले भाग को हमें हमारे साइड पर रखना है। तो यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे फैब्रिक को स्ट्रेट करने के लिए। और यहाँ पर हमें इसमें बेल्ट वाला बनाना है, तो बेल्ट में हमें मार्जिन चाहिए होगा। तो हम डायरेक्ट इसमें लाइनिंग पर कट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें टू इंच मार्जिन लेना है। तो टोटल जो लेंथ है वो हमें रखनी है फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच की। इसमें हमें टू इंच मार्जिन का लेना है, तो हमें सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। ये देखिए, अभी यहाँ पे शोल्डर ले लेना है five point five inch, arm hole लेना है सिक्स इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा थर्टी सिक्स का fourth part nine inch, two point five inch plus करेंगे मार्जिन के लिए। वेस्ट है थर्टी, उसका फोर्थ पार्ट लेना है seven point five inch, two inch two point five inch हमें यहाँ पे टक्स के लिए और टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे और वन इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। अभी यहाँ पर हमें बेल्ट की मार्किंग करनी है। तो बेल्ट की जो मार्किंग कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं यहाँ पर फोर्टीन इंच पर, सॉरी थर्टीन पॉइंट फाइव इंच पर। थर्टीन इंच हमारा लोअर चेस्ट आ रहा है, उसमें हाफ इंच प्लस करके लिया है। अभी यहाँ पे वन इंच मार्किंग करेंगे बेल्ट की शेप देने के लिए। यहाँ से थ्री पॉइंट फाइव इंच लेना है। टक्स पॉइंट जो आएगा वो लेंगे हम टेन पॉइंट फाइव इंच पर। प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू पॉइंट फाइव इंच की रखेंगे और शेप देना है। तो देखिए यहाँ से टू इंच रखेंगे, यहाँ से हाफ इंच रखेंगे, तो जो हमारा शेप होगा वो प्रॉपर आएगा। तो आपको दोनों साइड से मार्किंग कर लेनी है। तो एक साइड से तो हमने हाफ इंच की मार्किंग की है और दूसरे साइड से हमने टू इंच की मार्किंग की है। तो इस टाइप से शेप दे देना है। यहाँ से मेज़र कर लेना है कि कितना आ रहा है। ये देखिए थ्री पॉइंट फाइव इंच आ रहा है। तो यहाँ पे भी थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करेंगे और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर देना है। यहाँ से बेल्ट का शेप देना है जो हमने वन इंच पर दिया था। यहाँ से भी इसको थोड़ा सा ऊपर के साइड कर देना है और इस पार्ट को हम कट करेंगे।
ये देखिए, दोनों पार्ट हमने कट कर लिए अब इसे मेन फैब्रिक पर कट करना है। तो जो मेन फैब्रिक है उसकी डिज़ाइन आपको देख लेनी है कि किस टाइप की डिज़ाइन इसमें दी हुई है, उसी के अकॉर्डिंग आपको फैब्रिक रखना है। ये देखिए, इस साइड से हमने रखा, इसको हमें बंद वाले भाग पर ही रखना है और इसे हम कट करेंगे। तो ये देखिए, हमने इसको कट कर दिया है। ये बेल्ट भी कट कर लेना है। तो बेल्ट में से हमें 2.5 इंच मार्जिन जो था वो उसको हमें कम कर देना है, क्योंकि टक्स हमने यहाँ पर इसमें नहीं रखना है, क्योंकि ऊपर वाला जो टक्स था वो तो बंद हो जाएगा हमारा, तो इसमें हमें मार्जिन नहीं लेना है टक्स के लिए। अब इसको स्टिच करेंगे। तो सबसे पहले हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर लेना है। तो इसे सभी साइड से स्टिच करना है और साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। इस पार्ट को हमें जो हमारा बेल्ट है उसको भी स्टिच कर लेना है। तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में स्टिच करेंगे। ये देखिए, तो इसे हमने यहाँ पर स्टिच कर दिया है और अभी हमें नेक की कटिंग करनी है, तो इसको हमें फोल्ड कर देना है। इसको पिनअप करेंगे। नेक की जो वेट है वो हमें 2.5 इंच की रखनी है।
2.5 इंच पे मार्किंग की, नेक की लेंथ हम 7 इंच रखेंगे। शोल्डर को स्टिच करेंगे तो 6.5 इंच रहेगी। इस टाइप से शेप देना है और इसे कट करना है। अब लाइनिंग फैब्रिक की क्रॉस में हम पट्टी कट करेंगे। तो पहले हमें नेक को स्टिच कर लेना है। अभी क्रॉस में पट्टी कट करेंगे लाइनिंग फैब्रिक की और नेक पर स्टिच करेंगे। कट लगाना है यहाँ पे पूरे ही नेक पर। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। ये देखिए इस तरीके से साइड से एक स्टिच और करना है। नेक कंप्लीट हो गया। प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। अब यहाँ पे हमें डेढ़ इंच पे मार्किंग करनी है। यहाँ से हम टू इंच पे मार्किंग करेंगे और इस टाइप से वी शेप देना है। इस टाइप से वी शेप देकर इसको कट किया। अब यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट करेंगे। आप स्ट्रेट भी कट कर सकते हैं। इस तरह से डबल करके इसको यहाँ पर स्टिच करेंगे। यहाँ पर कॉर्नर निकालते हुए स्टिच कर देना है। यहाँ पर देखिए कट लगाएंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है।
ये देखिए, तो हमने इसको स्टिच कर दिया है। अभी यहाँ पर नेट फैब्रिक लेना है और इसको यहाँ से फोल्ड करना है। इसके ऊपर हम इस तरीके से रखेंगे इसको और स्टिच करेंगे। तो देखिए, हमने इसको कट किया। अब इसके ऊपर हमें लेस लगानी, तो मैंने यहाँ पर सिल्वर कलर की लेस यूज़ की है। साइड से एक स्टिच और करना है। अभी हमें यहाँ पे बेल्ट को स्टिच कर देना है, तो सेंटर पर रखकर मेज़र करके और फिर स्टिच करना है बेल्ट को। ये देखिए, इस तरीके से बेल्ट को स्टिच कर दिया। अभी हमारा बैक वाला पार्ट है, यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लिया है आई हुक की पट्टी के लिए और सेम जैसे मेज़रमेंट हमने फ्रंट पार्ट में लिया था वैसे ही लिया है। अभी यहाँ पर हमें नेक की जो विड्थ है वो हम यहाँ पर रखेंगे थ्री इंच से, क्योंकि थोड़ी सी डिज़ाइन बनानी है हमें। अब यहाँ पे इसकी जो लेंथ है वो ट्वेल्व इंच रखी है। इस टाइप से शेप देना है, एक शेप और देना है हमको इस टाइप से। ये देखिए, पर इसको थोड़ा सा अंदर के साइड पर करेंगे डिज़ाइन को। ये देखिए इस टाइप से, और इसे कट कर देना है।
इसको साइड में रखेंगे। अभी नेक को स्टिच कर देना है तो पहले नेक को कट करना है, फिर हम इसको स्टिच करेंगे। और अगर आप चाहें तो इसमें पेपर पेस्टिंग भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने इसमें पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं की है। तो अभी हमें नेक को इस तरह से स्टिच करना है और नीचे के साइड भी हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। ये देखिए स्टिच किया। यहाँ पर हमने इसको नेट फैब्रिक का कट किया है, सभी साइड से एक्स्ट्रा लिया है हमने इसको। और यहाँ पे डबल हमने नेट फैब्रिक ली है ताकि हम इसको पलट पाएँ। यहाँ पे कॉर्नर निकालते हुए स्टिच कर देना है। कट लगा दिया है, बाकी साइड भी कट लगाना है और इसको पलट देना है। इसका जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल कर हम इस पर स्टिच करेंगे। बाकी साइड से भी स्टिच कर देना है। अब यहाँ पर हमें लटकन लगा लेनी है, तो मैंने यहाँ पे सर्कल कट किया था, सर्कल को सेंटर से कट किया तो ये इस टाइप के हमने पार्ट्स कट कर लिए और इनकी हमें लटकन बना लेनी है। ये देखिए, तो थोड़ी थोड़ी दूरी पर इसकी लटकन बन जाएंगी। ये देखिए, तो लटकन बन गई है। हमें यहाँ पर इस तरह से अटैच कर देना है इसको। तो देखिए हमने इसको अटैच कर दिया। अब यहाँ पर हम इसको इस तरह से रखकर स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो नेक भी कंप्लीट हो गया है। अब हमें यहाँ पर हुक की पट्टी लगानी है, तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच करना है।
ऊपर नीचे दोनों साइड हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है इसको फोल्ड करने के लिए, तो फोल्ड कर लेना है। अंदर से फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है। बैक टक्स लगा देना है जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। आई की पट्टी लगानी है, इसे वेट में थ्री इंच रखना है। इसमें भी ऊपर नीचे दोनों साइड हमें फोल्ड करना है, फैब्रिक रखना है इसमें फोल्ड करने के लिए। और इस तरीके से एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो बैक पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। तो देखिए हमने इसमें लेस भी लगा दी है। तो फ्रंट और बैक पार्ट दोनों हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तो इसकी जब स्लीव्स होगी उसमें हमें स्लीव्स की डिज़ाइन देखेंगे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.